So hello everyone welcome back to my channel once again तो आज हम सॉल्व करने वाले हैं आज का प्रॉब्लम ऑफ द डे जो कि है product of array except self है ना LeetCode टू थर्टी क्वेश्चन क्या कह रहा है? एक हमें इंटीजर एरे nums दे रखी है, हमें आंसर एरे रिटर्न करना है such that answer of i is equal to the product of all the elements of number except the nums of i ठीक है? मतलब कि एरे की जो एलिमेंट होगी उसके, उसको छोड़ के बाकी उसके जितने भी अदर एलिमेंट्स हैं ना, उसके पर्टिकुलर मल्टीपल को हमें रिटर्न कराना है ना, और वो हर एक एलिमेंट के लिए हो रहा होगा। अभी हम देखेंगे कैसे, है ना। और क्या कह रहा है, the product of any prefix और suffix of nums is guaranteed to fit in a thirty two bit integer okay तो हमें कोई ऐसी एल्गोरिथम लिखनी है that runs in order of n time and without using the division operation तो हमें डिवीजन ऑपरेशन का यूज़ नहीं करना है। मतलब क्या, ये क्या कह रहा है, सपोज जैसे अगर हम ये टेस्ट केस ले लेते हैं इनका वन टू थ्री फोर, है ना। तो अगर हम देखें किस तरीके से एक्चुअली ये काम कर रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, जैसे कि हमारा वन वाला पोजीशन है, है ना, वन वाला पोजीशन है, तो इसको छोड़ के जो बाकी जितने भी एलिमेंट है, है ना, तो वो उन सबका मल्टीपल इस पोजीशन पे आ जाएगा। तो क्या होगा मल्टीपल यहाँ पे, fourth is a twelve, twelve into two twenty four, है ना। अब सेकेंड वाले पोजीशन पे क्या होगा, वन और ये थ्री फोर का मल्टीपल है ना, फोर्थ इज अ ट्वेल्व, तो यहाँ पे ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व इंटू वन तो ट्वेल्व ही होता है। अब हम थ्री वाले पोजीशन पे आए तो थ्री वाले पे के लिए क्या हो जाएगा कि हमारा वन से लेके टू तक का और ये फोर वाला है ना, इनका मल्टीपल होगा। तो थ्री वाले पोजीशन के लिए कितना हो जाएगा, टू इंटू वन टू और इधर फोर, ये मतलब एट हो गया, है ना। और सिमिलरली लास्ट वाले एलिमेंट के लिए क्या होगा, पूरे जो उसके पहले वाले एलिमेंट्स बचे हुए हैं ना, थ्री इंटू टू मतलब सिक्स, राइट। और देखा देखा जाए तो ये हमारा आउटपुट भी है, है ना। क्लियर है यहाँ तक। अब बेसिकली ये क्या कह रहा है कि हमें डिवीजन ऑपरेशन क्यों यूज़ नहीं करना। तो जैसे मान के चलो हम ये चीज़ नहीं कर सकते कि हमें हमें ये देखना होगा कि इन सब का मल्टीपल कितना है टोटल, तो हम देख लेंगे ट्वेंटी फोर, तो हम ऐसे करके twenty four twenty four twenty four कर दिए और नंबर ऑफ जितने एलिमेंट्स है उससे डिवाइड कर लिया, है ना, one into two into three into four, है ना। आंसर इससे आ, आ रही है, हमें दिख रहा है, लेकिन हाँ हमें ऐसा नहीं करना है ना, इस तरीके से हमें नहीं काम करना है। सो डिवीज़न ऑपरेशन का यूज़ हम नहीं कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम कैसे करेंगे, है ना। तो इतने दिनों से हम लग, लगातार प्रीफिक्स सम जैसी चीज़ों को देख ही रहे हैं ना। तो पहला आज हम दो अप्रोचेस देख रहे होंगे ना, दो अप्रोचेस सॉल्व करेंगे, एक प्रीफिक्स सम, एक हम उसके बिना भी करके देखेंगे, ओके। तो समझते हैं। तो प्रीफिक्स सम हम निकाल रहे होंगे दो तरीके से, है ना। पहले तो प्रीफिक्स सम तो नहीं, यहाँ पे प्रोडक्ट का काम करेंगे, सॉरी। तो prefix product है ना, क्योंकि हमें मल्टीप्लाई वाला काम करना है। तो एक बार हम स्टार्टिंग से निकालते हैं, तो हमारे पास एलिमेंट्स क्या है, तो हमारे एलिमेंट्स है वन टू थ्री और फोर। ए सो हम स्टार्ट करें वापस से, है ना। सॉरी यार, कोई डिस्टर्बेंस आ गई थी, है ना। तो चलो यहाँ से देखते हैं आगे, है ना। तो हम प्रीफिक्स प्रोडक्ट निकाल रहे थे स्टार्ट वाले पार्ट से, है ना। अब स्टार्ट वाले से हम कैसे निकालेंगे प्रोडक्ट, तो पहले तो हम देखेंगे फर्स्ट वाले एलिमेंट के लिए क्या प्रोडक्ट होगा, है ना। कोई भी कुछ भी तो है नहीं यहाँ पे, तो पहले तो वन ही रहेगा, है ना। दूसरे वाले के लिए यहाँ पे भी हम देखें तो क्या होगा, टू, पहले तो वन था, अब कितनी हो जाएगी, टू इंटू वन टू, है ना। अब थर्ड वाले के लिए क्या होगा, थ्री इंटू टू सिक्स, है ना। फोर के लिए क्या हो जाएगा, four into three twelve into two twenty four, है ना। तो ट्वेंटी फोर, तो ये हमारा स्टार्ट से प्रीफिक्स सम आ गया, है ना, मतलब प्रीफिक्स प्रोडक्ट आ गया। एक तो प्रीफिक्स प्रोडक्ट की सम की आदत लग चुकी है, उल्टा पुल्टा बोल रहा हूँ मैं। तो प्रीफिक्स प्रोडक्ट अब एंड से हम निकालते हैं, है ना। तो एंड वाले के लिए हम क्या होगा, हम इधर से ट्रैवर्स करेंगे, है ना। क्यों करेंगे, अब ऐसा क्यों हो रहा है वो हम अभी देखेंगे, है ना। तो स्टार्ट के लिए फोर के लिए क्या होगा, प्रीफिक्स तो अभी फ़िलहाल कुछ है नहीं उधर, है ना, तो यहाँ पे फोर ही रह जाएगा, है ना। तीन के लिए अगर हम आए तो कितना हो जाएगा, three into four twelve. Two के लिए कितना हो जाएगा, four three ज़ा twelve into two twenty four, है ना। और फर्स्ट के लिए वापस से वन तो मल्टीप्लाई होकर के ट्वेंटी फोर ही देगा, है ना। तो ये हमारा प्रीफिक्स प्रोडक्ट स्टार्ट के लिए आ गया और प्रीफिक्स प्रोडक्ट एंड के लिए आ गया, है ना। क्लियर है। तो जब हमारा आंसर एरे जब हम फिलअप करेंगे, ओके, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे ना, हमें बेसिकली अब देखो यहाँ पे हमें क्या करना कर रहे थे कि जो भी हमारा पर्टिकुलर पोजीशन रहेगा, है ना, उसके हम लेफ्ट और राइट, है ना, दोनों के मल्टीपल को हम दोनों को मल्टी मतलब जितने एलिमेंट्स होंगे उनको मल्टीप्लाई करके रिटर्न कर रहे थे, है ना, उस पर्टिकुलर पोजीशन पे। तो ये चीज़ हमने देख ली कि किस तरीके से चल रहा है। जैसे मान के चलो अगर मुझे यहाँ पे थ्री वाले के लिए चाहिए था, थ्री के लिए हम क्या करेंगे, तो उसके थ्री के पहले वाले जितने एलिमेंट्स होंगे उनका मल्टीपल और जो उसके बाद वाले एलिमेंट होंगे उनका मल्टीपल, वो खुद मल्टीप्लाई नहीं होगा, है ना। तो यहाँ पे उसका हम रिटर्न कर दिए, four into two into one eight हो गया, तो वो हमारे आंसर एरे में फिल हो गया, ओके। तो वो चीज़ तो हमें क्लियर है यहाँ पे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हम देखें तो क्या हमारे कुछ फॉर्मूला बनता दिख रहा है क्या? तो प्रीफिक्स प्रोडक्ट जो हमारा स्टार्ट से होगा, तो I minus one into prefix product end से, है ना, तो ये आई प्लस वन। क्या हम कह सकते हैं कि जो हमारा आंसर ऑफ आई होगा उसके अंदर हम इस तरीके से एलिमेंट्स को डाल सकते हैं? तो एक बार करके देखो, है ना। तो जैसे मान के चलो कि हमारा कोई भी पोजीशन पकड़ लो, अगर हम थ्री वाला पोजीशन पकड़ लेते हैं, है ना, तो थ्री वाले पोजीशन पे अगर हम देखें तो हमारा prefix product start I minus one कितना है स्टार्ट के पोजीशन पे, तो टू है, है ना, और उसका आई प्लस वन वाला एलिमेंट कितना है एंड से, है ना, तो फोर है, तो फोर इंटू टू कितना होगा, एट है ना? तो आंसर ऑफ़ आई के अंदर हमारा एट आ जाएगा इसके लिए। तो क्या हमारा वही आंसर नहीं है? है ना? वही चीज़ तो हम बता रहे थे। वही चीज़ हम हमें चाहिए भी और वही हम कर भी रहे हैं, है ना? तो ये फॉर्मूला हमारा बन जाएगा, जिसका हम यूज़ करके सीधा उस चीज़ को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इस चीज़ को हम देखते हैं यहाँ पे कोड के थ्रू। तो इसका ऑलरेडी मैंने कोड कर रखा है है ना? तो देखो एन तो हमारी nums ऑफ़ लेंथ हो गई। स्टार्ट हम यहाँ पे तीन एरे बना रहे हैं ओके तो एक हमारा स्टार्ट हो गया, एक एंड हो गया, एक आंसर एरे हो गया। अब देखो स्टार्ट वाले स्टार्ट ज़ीरो को हम nums ऑफ़ ज़ीरो कर सकते हैं क्योंकि अगर हम ध्यान दें तो हमें स्टार्टिंग में कोई प्रीफिक्स हम नहीं मिलने वाली है ना, जो पहला एलिमेंट होगा और जो एंड वाला एलिमेंट होगा तो वो दोनों तो सेम ही रहेंगे ओके तो nums ऑफ़ ज़ीरो सेम हम यहाँ पे nums of n minus one end वाले के लिए कर रहे हैं ओके एंड वाले के लिए भी ये हो गया स्टार्ट वाले के लिए हो गया। और बाकी हम बस वही प्रीफिक्स हम पहले कैलकुलेट कर रहे हैं, है ना, ये स्टार्ट वाले का एरे फिलअप करेंगे और ये एंड वाले का एरे फिलअप करेंगे पीछे से, है ना। तो दो ही तरीके से हम चल रहे थे। एक आगे से हम क्लियर कवर अप कर लेंगे और पीछे से कवर अप करके दोनों एरेज को फिलअप कर लेंगे, स्टार्ट वाले प्रोडक्ट का और एंड वाले प्रोडक्ट का। अब देखो, अब जो हमारा मेन फार्मूला था उसको हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, आंसर एरे के अंदर हमने पहले एंड का फ़र्स्ट डाल दिया और इसमें स्टार्ट का एन माइनस टू। अब ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखो जब ये फॉर्मूले के अंदर जाएगा हमारे तो क्या हो जाएगा, आई हमारी ज़ीरो तो ज़ीरो माइनस वन तो माइनस वन इंडेक्स में आ जाएगी, तो आउट ऑफ बाउंड दे देगा वो, है ना, माइनस वन होती तो नहीं है इसमें। और सेम यहाँ पे क्या होगा, अगर हम एन माइनस वन देंगे तो ये एन हो जाएगा आई प्लस वन से, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि ज़ीरो मतलब एंथ वाले ज़ीरो से एन वाले एरे में एन माइनस वन तक ही चलते हैं, है ना, एन वहाँ पे कुछ नहीं होता। तो उस चीज़ को हैंडल करने के लिए हमने ऑलरेडी ज़ीरो और एन माइनस वन को फिलअप कर लिया है, ओके। और बाकी बचे हुए एलिमेंट्स के लिए हम अपने फॉर्मूलेज को यूज़ कर लिए, तो उससे हमारा आउटपुट आ गया, है ना, जो हमें चाहिए था, ये वाला twelve twenty four twelve eight six, okay. लेकिन अब हमारा अगर ध्यान दे तो ये कितनी कॉम्प्लेक्सिटी होगी इसकी, ऑर्डर ऑफ एन, है ना, टाइम भी जा रही है और स्पेस भी जा रही है, है ना, हमने एरे वगैरह भी बनाया तो स्पेस भी जा रही है। लेकिन अब अगर हम इसका फॉलो अप देखें, है ना, तो can you solve the problem in order of one extra space. तो पहले तो इसको चला के देख लेते हैं, तो तब तक इसको सोचते हैं ना कि क्या हम order of one extra space में से सॉल्व कर सकते हैं क्या। तो हाँ, हम इसे सॉल्व चाहें तो कर सकते हैं, ओके। वैसे देखो ये भी चल रहा है ना, beat seventy three percent something, okay. तो ये वाला कोड भी हमारा चलेगा, है ना, अगर ये अप्रोच भी क्लियर है तो prefix प्रोडक्ट से भी हम निकाल सकते हैं इसको। तो आई ये वाला अप्रोच क्लियर हो गया होगा, है ना, कि किस तरीके से हम इसको निकाल रहे होते हैं। अब आते हैं हम दूसरे वाले अप्रोच पे, उसको कैसे करेंगे। तो देखो, तो जो हमारा nums होगा, ओके, तो वो क्या था, वन टू थ्री फोर, है ना, ऐसा सा था। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, दो चीज़ चलेंगे, एक बार लेफ्ट के थ्रू हम जाएंगे, एक बार राइट के थ्रू हम एक ही आंसर एरे में ट्रैवर्स करेंगे, ओके।
वैसा ही कुछ रहेगा, बस थोड़ा सा अलग होगा। बस हम इसमें एक्स्ट्रा वो प्रीफिक्स वगैरह की एरेज और मल्टीपल एरेज नहीं लेंगे, तो जो हम रिटर्न करा रहे होंगे ना आंसर एरे, उसी को हम यूज़ करेंगे। अब देखो हम यहाँ पे क्या कर रहे थे, हम तो यही चेक कर रहे थे ना कि कोई भी एलिमेंट के आगे और पीछे, है ना, ये इधर जितने भी एलिमेंट्स होंगे उनका प्रोडक्ट हमें चाहिए, ओके। तो जब हम एक बार लेफ्ट से हम कैलकुलेट कर, करते हुए चलें कि उस, उस एलिमेंट के पहले कितना हो रहा है, तो उसको मल्टीप्लाई करते हुए चलें, तो कैसा होगा। अब जैसे देखो वन से पहले क्या है, कुछ भी नहीं है, वन खुद ही है यहाँ पे, है ना। सिमिलरली टू से पहले कितने एलिमेंट्स हैं, तो टू से पहले क्या एलिमेंट है, वन है, है ना। सिमिलरली फिर थ्री के पहले, थ्री के पहले का मल्टीपल कितना है, तो टू है। फोर के पहले का कितना मल्टीपल है, तो three into two into one six है। तो ये हमने एक बार लेफ्ट से चला, है ना। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा आंसर एरे होगा उसी के अंदर हम राइट से चीज़ों को मल्टीप्लाई करते हुए चलेंगे, है ना। क्लियर। तो अब जैसे देखो फोर्थ वाला एलिमेंट के क्या आगे कुछ है, नहीं है, है ना, तो उसको हम कुछ भी नहीं करेंगे, उसको हम सीधा सिक्स ही आंसर एरे के अंदर सिक्स ही रहने देंगे। अब थ्री के, थ्री के लिए देखो, थ्री के आगे क्या है, फोर है, है ना, तो फोर इंटू टू एट, है ना, वो हम यहाँ पे लिख देंगे। हमने क्या किया, अगर थ्री, जैसे हमारा थ्री वाला था तो थ्री के आगे वाला क्या है, फोर, फोर इंटू टू, है ना, थ्री के आगे फोर है, क्योंकि देखो हम लेफ्ट वाला ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं ना, तो हमें, हमें राइट से देखना पड़ेगा, इधर से क्या फोर के इधर कुछ है इस एरिया में, कुछ भी नहीं है, है ना। तो फोर के लिए जो बचा हुआ जो हमारा आंसर आ रहा होगा वो चेंज नहीं होगा, वो सिक्स ही बचा हुआ रहेगा। सिमिलरली थ्री के लिए क्या होगा, थ्री के लेफ्ट वाला तो हम निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे टू आया हुआ है अभी तक के लिए, उधर से हमें टू मिल, मिल चुका है लेफ्ट साइड से, तो राइट में क्या है, फोर है, तो राइट में फोर के लिए हम क्या कह सकते हैं, फोर इंटू टू, तो हम एट लिख सकते हैं, ठीक है। अब आओ टू वाले के लिए, टू वाले का हम लेफ्ट से कितना देख चुके हैं कि वन तो है इधर से, तो लेफ्ट साइड से हमें वन तो मिल रहा है, तो टू के इधर राइट वाले में कितना मिलेगा, तो फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, है ना, तो हम इसे यहाँ पे ट्वेल्व लिख देंगे। अब वन के लिए क्या होगा, इस वाले के लिए वन के लिए फिर राइट में कितने हैं, टू टू थ्री फोर है ना, तो four into three into two, तो ये ट्वेंटी फोर। तो क्या हमें हमारा आउटपुट मिल रहा है? हमने क्या किया, हमने कोई चेंज तो नहीं किया ना, प्रीफिक्स हम निकाला ना कुछ भी निकाला, सेम आंसर एरे के अंदर हम मल्टीप्लाई करते हुए गए, एक बार लेफ्ट के थ्रू किए, एक बार राइट के थ्रू किए, है ना, उसी से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो इसको हम कोड से समझते हैं, ठीक है, इसको सीधा कोड करते हैं। तो हम क्या कर रहे थे, तो एक तो हमारा पहले एन निकाल लो, nums ऑफ लेंथ, ओके, और एक हमारा एरे है ना, जो कि हमारा आंसर एरे होगा, हमने ये ले लिया।
ओके और हम क्या कर रहे थे, एक बार एक हमारा राइट चल रहा था वन और एक हमारा लेफ़्ट था, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर हम आइट्रेट करेंगे for int i equals to zero, i is less than n, i plus plus, है ना। तो पहले तो एरे ऑफ आई के अंदर हम क्या करेंगे, लेफ़्ट को डाल देंगे, है ना। उसके बाद क्या करेंगे, लेफ़्ट को हम मल्टीप्लाई करेंगे, left into nums of I, है ना। तो इससे हमारा एरे आई जो लेफ़्ट के थ्रू फिलअप हो रहा था वो होता चला जाएगा, है ना। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा राइट वाला होगा पीछे से हम मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करेंगे, I equals to n minus one, I is greater than equals to zero और आई माइनस माइनस। तो ये हमारा राइट वाला काम करेगा। तो जो भी हमारे एरे ऑफ आई होगी उसमें मल्टीप्लाई कर दो राइट वाले पार्ट को, है ना। और right equals to right into nums of I, है ना। और हम फाइनली रिटर्न कर देंगे अपने एरे को। ओके, एक बार चला के देख लेते हैं। ठीक है, चल रहा है, कोई ख़ास वक्त तो नहीं पड़ा वैसे, बट कोई नहीं, कभी-कभी चलता है कभी-कभी नहीं चलता। तो उनकी बीटिंग वाले पे तो उतना ध्यान नहीं देना है ना, क्योंकि अभी कभी-कभी हंड्रेड परसेंट दिखा देता है, कभी-कभी सेवेंटी फोर, सेवेंटी फाइव। खैर हम इसको समझते हैं ना, अपने कोड को समझते हैं। देखो तो मैंने क्या क्या किया था, पहले तो हमने एक nums लेंथ एन निकाल लिया, nums लेंथ एक एरे बना ली हमने, ओके, जो हमारी आंसर एरे हमें दिख रहा है साइड में। अब राइट को हमने वन मान लिया, लेफ्ट को भी वन मान लिया इनिशियली, है ना, क्योंकि मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ज़ीरो तो नहीं ले सकते ऑफकोर्स, है ना, वरना पता चला ज़ीरो हो गया। अब हम लेफ्ट से पहले फिलअप करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो अब यहाँ से देखो, है ना, तो अब यहाँ पे क्या हो रहा था, तो ऐसा सा था हमारे पास, है ना। इनिशियली हमारे पास कितने था, वन टू थ्री फोर, है ना, ऐसे से थे। तो अब अगर हम देखें यहाँ पे ड्राई रन करके तो क्या होगा, तो राइट हमारे पास वन है, लेफ्ट हमारे पास वन है, एक हमारे पास आंसर एरे है, है ना। तो अगर हम मूव करना स्टार्ट करें यहाँ से तो क्या होगा, आई इक्वल्स टू ज़ीरो से आई लेस देन एन, तो एरे ऑफ आई के लिए अभी कितनी पोजीशन पे होगी, तो array of I, array of I क्या है अभी, आई हमारी ज़ीरो है, है ना। तो लेफ्ट हमारे पास कितना अभी के लिए वन ही है, तो यहाँ पे हम वन रख देंगे, है ना। उसके बाद लेफ्ट हमारे पास क्या होगा, one into nums of I, तो nums ऑफ ज़ीरो हमारे पास अभी क्या है, वन है, तो लेफ्ट हमारी वन ही रहेगी, है ना। अगेन हम मूव करें आई इक्वल्स टू वन पे, तो हमारी एरे ऑफ आई कितनी है, लेफ्ट है, है ना। तो लेफ्ट में कितना है अभी तक, वन है, तो उसे वापस से वन डाल देंगे। अब हमारी लेफ्ट कितनी हो गई कि जो हमारी लेफ्ट है फ़िलहाल के लिए तो वन है, लेकिन अब nums ऑफ आई कितने हैं, वन, तो वन पोजीशन पे क्या है हमारे पास, टू, तो अब हमारी लेफ्ट टू हो गई है। तो अब अगले अगेन हम जाएंगे लूप में आई इक्वल्स टू टू के लिए, तो ये हमारी टू हो जाएगी, है ना।
सिमिलरली फिर हमारी वापस से हम इसमें जाएँगे आई इक्वल्स टू थ्री के तो लेफ़्ट हमारी फिर से अपडेट हो जाएगी, है ना? Two into three which is six तो वन वन टू सिक्स तो ये हमारी एरे अभी तक ऐसे बन गई, है ना? आंसर जो आंसर एरे जो है अभी ऐसे बन गई। और अगर ध्यान दो तो हमें क्या यही नहीं चाहिए था पहले? तो इससे हमारा लेफ़्ट वाला काम हो गया राइट अब सिमिलरली हम राइट से हम क्या चलेंगे? एन माइनस वन से मल्टीप्लाई करना स्टार्ट करेंगे ओके तो अब देखो answer of I array of I यहाँ पे मल्टीप्लाई राइट होगा राइट अभी क्या था? वन था तो ये वाला पोजीशन प्रिजर्व ही रहेगा, है ना? तो ये वाला पोजीशन सिक्स ही रहेगा अभी के लिए। फिर राइट क्या होगी? चेंज होगी nums ऑफ़ आई से तो वन इंटू थ्री हो जाएगी, है ना? तो उस तरीके से ये वापस से राइट के थ्रू अपडेट होकर के हमें हमारी रिजल्टेंट एरे 24, 12, 8 और 6 है ना? ये हमें रिटर्न करा देगी। तो I hope ये सॉल्यूशन क्लियर होगा, है ना? इसमें कोई डाउट नहीं रहनी चाहिए। अगर कोई डाउट बच गई तो मुझे बता देना कमेंट सेक्शन के अंदर। बाकी हम फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए keep learning keep coding keep exploring see you guys in the next video and do like share and subscribe the channel okay मिलते हैं यार अगली वीडियो में। बाय।